तो हेलो गाइज और वेलकम बैक तू माई यूटूब सेनल तो फ्रेंट्स आज मैं हूँ गोरेगा वेस्ट में जिदर आज न्यू के नए शोरूम का अन्विलिंग होने जा रहा है तो केट्यम ने मुझे परसनल इन्वाइट किया था इस इवेंट के लिए तो मैं अभी बस केट्यम में हूँ तो अभी चलते हैं अन्विलिंग होने वाले बैसिकली बीएस्स मॉडर्स बैसलि बीएस्सक्श मोड़ मोडर्स के बाद सारे जो बाइक थे केट्यम ने सारे चेंज किय को केट्यम का पाहिला ट्यूट्व जिरीज था वो उसका वे पूरा चैंजिस हो ग उसको एनना एक बाहर की कमपनी, इंटरनेशनल कमपनी जिसने टाइप किया अभी KTM के साथ, तो अभी सारे जो बाइक्स है उनके भी अन्विलिंग होने वाले है, कुछी दीनों में, तो यह है शोरूम नया, तो सारे बाइक्स कवर अफ है, क्योंकि बीसिक्स मोडल के सारे मो क्योंकि दृब्स्वार कारे मोडल थारे मोड़ी यहार की वाले है, क्योंकि देल नहीं है। झाल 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 तो यह है KTM Duke 200 येस इस इस न्यू मॉडल बीए 6 तो बीए 6 मॉडल में भी पूरा पूरा डिजाइन चेंज हो गया अभी 250 जैसे डिजाइन है ये आप देख सकते हो 200 का बैजिंग इतर दिया गया है इन्स्रूमेंट क्लस्टर जो है सेम है वोल्ड मॉडल जैसा बस अभी पूरा डिजाइन और पूरा फ्रेम चेंज कर दिया तो पहला बहुत ज़न को कौन्फूजन था कि 250 लेने या 200 तो अब भी कन्फूजन आइ थिंक डिजाइन के वज़े से फ्रेम के वज़े से दूर हो ही गह रहेगा सो देट इस 200 और दिस इस 250 येस अगर आप कलर देखते हो तो ये है औरेंज कलर 200 का जिसमें आपको आगे ब्लैक फ्रेम देखा और पीछे और पीछे औरेंज तो अगर अब दूसरा कोई डि फ्रेंशिस देखते हो तो वो है आगे के टी अर जो है वो अलग कलर में है येस ये देखो ये जो मैंने परसनली इसको आइडिंटिफाइड किया है ये इसको ये देखो ये जो डी आर्ल है इसमें थोड़ा लाइक और परपल कलर है इस नहीं कर पा रहा है और इसमें जो है थोड़ा लाइट वाइट है पर्ल वाइट कलर में दिखाई देगा आपको डियारल तो अगर सेकंड डिफरेंट जो है वो है इसके हैंडल में दोनों के अगर आप 200 का हैंडल बार देखते हो तो इसमें वेट डिस्रिबिशन ने दिया गया है जो कि आपको 250 में मिलता है येस अलस्डर डिफरेंट जो मुझे पर स्नली लगा वो है है ज्गार इथर जो आपको कलर मिलता है दोनों कलर फिकánd मत में मत में डेख सकते हो तो आपको ब्लाइक कलर मिलता है तो Duke 200 डो कलर्स में अवेलेबल है तो एक ये है औरेंज और सेकंड कलर इस वाइट ये बहुत ज़्यादा अच्छा लगा मुझे परस्नली अब कमेंट सेक्शन में बताना आपको कौन सा अच्छा लग रहे तो ये है 200 तो अभी क्विकली अपर सुनते है इसका एक्सास्ट नोट तो फोर्च जो मेजर डिफरेंस है वो है इसके एक्सास्ट में डूक 250 में एक्सास्ट जो है ये पूरब भाहर तक आता है जिसे अब देख पा रहे हो अगर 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 अब 200 का देखते हो तो सेम है ओल्ड मॉडल जैसा ये नीचे दिया गया है इसका एक्सास्ट अगर अब कंपेर करते हो तो टूक 200 और 250 में तो 200 का जो एक्सास्ट है वो थोड़ा साइलेंट है और इसमें 250 में जो है थोड़ा बेसी साउंड आपको सुना ही देगा तो अभी जो है डूक 200 में इसका टैंक कैपिसिटी बढ़ा गया है थर्टीन पंट 5 लिटर से ये जो कि 30 परसंट आराउन ज्यादा है ओल्ड मॉडल से 200 के और जिसको भी शार्पी डिजैन परसंट था वो तो अभी अवेलेबल है डूक 200 में मेरे साथ है आशिश येश जो के शोरूम मैनेजर है और मेरे बहुत अच्छे फ्रेंडी है तो प्राइजिंग जो भी रहेगा ये आपको बताने वाले है तो बताने है टूक 200 का प्राइजिंग किया है डूक 200 का अप्राइजिंग बढ़ा है 2.03.000 ग 2.50 का and 250 का है तो बस आज के लिए बस इतना ही अगर ये वीडियो पसंद आ रहे है तो ज़रू लाइक करना और चादर से तो शेर करना और कमेंट सेक्षिन ने बताना आपको पूंसा कलर पसंद आ है थेंक्यू